Hello everyone, I am Kanwal and I welcome you all to Sleepy Classes. तो जैसे कि आप जानते हैं कि हम हिस्ट्री के प्रीमिक्स में प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को डिस्कस कर रहे थे, तो उसी सीरीज़ को आगे लेके चलते हैं और आज हमारा पार्ट 4 है जहां पर हम 1998 के क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। तो आइए आज का अगर हम पहला क्वेश्चन देखें तो वो असर्शन रीजनिंग टाइप क्वेश्चन है। असर्शन ये कहता है कि अशोका के एडिक्ट्स के द्वारा सोशल हार्मनी को प्रमोट किया जाता था on a larger scale rather than his religious devotion. और उसके बाद उसका जो रीज़न देते हैं वो ये है कि ही spread ideas of equity instead of promotion of religion. तो दोनों असर्शन रीजनिंग ऑलमोस्ट सेम है। अगर आपको थोड़ा अंदाज़ा लगाएं कि असर्शन में ही, रीज़न में ही सेम बात असर्शन की की गई है तो आप उससे काफ़ी जो करेक्ट आंसर है उस तक पहुंच सकते हैं। So please mark your right option. तो देखिए जो इसका सही आंसर है वो है ए, ऑब्वियसली, कि both A and R are true and R is the correct explanation of A. अगर हम अशोका के एडिक्ट्स के बारे में बात करें तो उसके बारे में हमने पूरा डिटेल में डिस्कस किया था। जितनी भी आपको रेलिवेंट इन्फॉर्मेशन चाहिए वो हमने पहले ही डिस्कस कर ली है। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा that please go back and watch lecture second and third. उसमें किसी एक लेक्चर में इन अशोकन एडिक्ट्स को पूरी डिटेल में डिस्कस किया गया है, आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी। So just for a summary sake हम अशोका के एडिक्ट्स के बारे में बात कर लेते हैं। तो जैसे कि आपको पता है कि अशोका के एडिक्ट्स में ज़्यादातर धामा को प्रमोट किया जाता था। कि धामा का क्या मतलब है कि इसका मतलब है कि एक रिलीजियस वे कि यूनिवर्सल लॉ कैसा होना चाहिए। ये एक पाथ बताता था कि अगर कोई भी बंदा इस पाथ पे चलेगा तो वो राइचियसनेस को फॉलो करेगा, एक अच्छा समाज की वो सृजना कर सकता है। मतलब कि जहाँ उस समाज में जहाँ पर इक्विटी है, सोशल हार्मनी है, जहाँ पर लोग एक दूसरे की कदर करते हैं, एक दूसरे की हेल्प कर सकते हैं, rather than promoting his religious views, equity को प्रमोट किया जाता था। इट इंक्लूडेड, जैसे यहाँ पर लिखा गया, states concern for the welfare of people. उसके साथ साथ धामा में किन चीज़ों के एम्फेसाइज किया जाता था, जैसे कि non violence, mutual respect, understanding between people of different sects and belief, जैसे मैंने आपको बताया। तो सारी जेनरिक बातें हैं जो यहाँ पर लिखी हुई हैं, आपको आती ही होंगी, ये मैं मान के चलता हूँ। उसके बाद जो इनके एडिक्ट्स में लिखा हुआ था उसमें बातें हो सकती है रिस्पेक्ट की, consideration, compassion, tolerance towards slaves and servants, जो कि एक सोसाइटी में इक्विटी को प्रमोट करने के लिए ज़रूरी है। तो आप देखेंगे किसी भी जगह पर क्या कहते हैं रिलीजियस बातों को इतना ज़्यादा प्रमोट नहीं किया गया, जो कि हमारे क्वेश्चन की डिमांड भी थी। यहाँ पर आपको एक कीवर्ड मिलेगा जो मैंने आपको लास्ट टाइम करवाया था, इसके ऊपर क्वेश्चन दिया गया था जो कि 1997 में पूछा गया था कि श्रामनास का क्या मतलब होता है। आई होप कि आपको आता होगा और ये आपने कमेंट सेक्शन में भी बताना है कि श्रामनास का क्या मतलब है, क्योंकि आजकल काफ़ी ज़्यादा कीवर्ड्स भी पूछे जाते हैं आपको अपने प्रीलिम्स के अंदर।
उसके बाद जो अगर हम सेकंड क्वेश्चन देखें तो वो है कि which of the following are correctly match. चार शहरों का नाम आपको दिया गया है, उससे जुड़े हुए वहाँ पर जो करेक्टरिस्टिक है उनकी वो दी गई है, तो आपने बताना है कि कौन सी इनमें से सही है। अगर हम सबसे पहले की बात करें वो है लोथल। ये इंडस वैली सिविलाइजेशन या फिर हड़प्पन सिविलाइजेशन की एक प्रोमिनेंट सिटी है। वहाँ पर कह रहे हैं कि ये एक एंशिएंट डॉकयार्ड था, एक एंशिएंट बंदरगाह था। सारनाथ को कह रहे हैं that it was the place where first sermon of Buddha was given. Rajgir को कह रहे हैं that the lion capital of Ashoka was here and Nalanda को कह रहे हैं that the great seat of Buddhist learning is here. तो काफ़ी इजी क्वेश्चन है, आई होप आपको आता होगा। Please mark your right option. देखिए जो इसका सही आंसर है वो है वन, टू एंड फोर। उसके पीछे कारण क्या है कि लॉयन कैपिटल ऑफ अशोका कहाँ पर है, वो है सारनाथ में। काफ़ी फेमस, अगर आप कल्चर को पढ़ते हैं, अगर आप अशोका के एडिक्ट्स को, उसके पिलर्स को पढ़ते हैं, इस सारनाथ के पिलर, पिलर को भी हमने सेकंड या थर्ड लेक्चर में कवर किया था। तो अगर आपने पहले लेक्चर्स देखे होते तो ये काफ़ी इजी क्वेश्चन था एंड बाय अगर हम वैसे भी चलें तो काफ़ी इजी क्वेश्चन है। जो बाकी सारे चार स्टेट्समैन दी हुई हैं वो एकदम सही हैं कि लोथल में एंशिएंट डॉकयार्ड है, सारनाथ में फर्स्ट सरमन ऑफ बुद्धा हुआ था, फिर राजगीर में लॉयन कैपिटल ऑफ अशोका, ये गलत है, ये भी सारनाथ में है, एंड एट लास्ट नालंदा हमारी यूनिवर्सिटी है जहाँ पर बुद्धिस्ट सीट ऑफ लर्निंग पाई जाती है। सो, वही लिखा हुआ है that lion capital of Ashoka is in Sarnath. तो ऐसे जब भी आप कोई शहर पढ़ते हैं उसके साथ जुड़ी हुई, अगर एंशिएंट इंडिया की बात करें या मिडेवल इंडिया की, तो उससे जुड़ी हुई एक आधी बार करेक्टरिस्टिक्स को देख लिया करिए कि कौन सी उसके साथ जुड़ी हुई खास बातें हैं जो कि आपको क्वेश्चन में सीधा पूछी जा सकती हैं। उसके बाद अगर आज का हम थर्ड क्वेश्चन की बात करें तो काफ़ी ये थोड़ा डिफिकल्ट क्वेश्चन है। तो ये क्वेश्चन पूछता है कि अगर हम एंशिएंट रिकॉर्ड्स के बारे में बात करें तो उसमें सबसे पुराना एंशिएंट रिकॉर्ड कौन सा है जहाँ पर अर्ली अर्लीस्ट रॉयल ऑर्डर, जहाँ पर कि फूड ग्रेन्स की बात होती है कि फूड ग्रेन्स को इस तरह से प्रिजर्व करना चाहिए ताकि वो क्राइसिस के टाइम्स के दौरान यूज़ किए जाएं। कि which one of the following ancient records is the earliest royal order to preserve food grains to be utilised during the crisis in the country. इसके अंदर वो चार कॉपर प्लेट्स या फिर एडिक्ट्स की बात करते हैं, चार इंस्क्रिप्शंस की बात करते हैं। फर्स्ट इंस्क्रिप्शन हमारा कहता है कि सोहगुरा कॉपर प्लेट, फिर है रुमनदेव पिलर जो कि एडिक्ट है अशोका का, फिर है प्रयाग प्रशस्ति और लास्ट में है Mehrauli pillar include inscription of Chandra. I hope ये आपको पता होगा कि चंद्रा किस राजा का नाम था। तो ये चार ऑप्शंस आपके सामने हैं, please mark your right option.
तो देखिए इसका जो सही आंसर है वो है ए, सोहगौरा कॉपर प्लेट। तो आइए अब इसके बारे में थोड़ा पढ़ते भी हैं। अगर हम सोहगौरा कॉपर प्लेट की बात करें तो ये माना जाता है कि ये मौर्यन पीरियड का एक इंस्क्रिप्शन है और ये one of the first earliest Brahmi, जो ब्राह्मी में इंस्क्रिप्शन मिलते हैं, तो ये उस टाइम में सबसे अर्लीस्ट इंस्क्रिप्शन है जहाँ पर फेमीन रिलीफ एफर्ट्स की बात की गई है and is one of the very few Ashokan Brahmi inscription of India. तो आपने सिर्फ इतना याद रखना है कि एक सोहगौरा कॉपर प्लेट नाम की एक इंस्क्रिप्शन है जिसमें सबसे पहली बात की गई थी फेमीन रिलीफ वर्क की, और उसमें कि कैसे हम खाने को अपना प्रिजर्व कर सकते हैं कि जब डिफ़िकल्ट टाइम्स आएंगे तो उस खाने को हम यूज़ करें। तो आपने जहाँ पर भी आपके नोट्स हैं इंस्क्रिप्शंस को लेके या फिर और चीज़ों को लेके, तो प्लीज़ यहाँ इस चीज़ को आप नोट डाउन कर लीजिए। अगर कभी भी आपको ये क्वेश्चन रिपीट हो तो ज़्यादातर लोगों को नहीं आता होगा। उसके बाद अगर हम रुमनदेई पिलर की बात करें तो जैसे कि आपको पता है कि जो लुम्बिनी पिलर है उसी को नाम दिया गया है रुमनदेई पिलर। और ये किस चीज़ को शो करता है कि जब अशोका वहाँ पर जाते हैं बुद्धा के बुद्धा के बस, जैसे कि आपको पता है कि जो लुम्बिनी है वहाँ पर बुद्धा जी का जन्म हुआ था, तो जब वहाँ पर अपना होमेज अपने पिलग्रिमेज करने के लिए अशोका जाते हैं तो जब वहाँ पर वो पहुँचते हैं तो देखते हैं कि काफ़ी ज़्यादा टैक्स लगा हुआ है उस ज़मीन के ऊपर, उस जगह के ऊपर। तो उस चीज़ को रोकने के लिए, उस टैक्स को हटाने के लिए वो वहाँ पर एक स्टोन पिलर लगवाते हैं और उसके बाद उस पर लिखवाते हैं कि आज से इस जगह का टैक्स कम हो गया है। तो ये है पूरी स्टोरी रुमनदेई पिलर की। उसके बाद अगर हम प्रयाग प्रशस्ति की बात करें तो जैसे प्रयाग तो आपको नाम पता ही होगा कि इलाहाबाद का पूरा इलाहाबाद का नाम है। So it is particularly notable for containing later inscriptions attributed to Gupta emperor Samudragupta. तो कभी भी आपको आ जाए कि जो इलाहाबाद पिलर है हमारा या फिर प्रयाग प्रशस्ति है वो किस राजा से जुड़ी हुई है या फिर किस पीरियड से जुड़ी हुई है, तो उसका आंसर हो जाएगा गुप्ता पीरियड या फिर समुद्रगुप्त। इस जो पिलर है इसमें बात की जाती है कि कैसे समुद्रगुप्त के टाइम पीरियड के दौरान कितनी ज़्यादा एक्सटेंसिव मिलिट्री कॉन्क्वेस्ट होते हैं, कि कौन कौन से वो शहर जीतता है। और लास्ट में बाद में जब मिडिवल टाइम्स आता है तो जहांगीर के द्वारा भी इस पिलर के ऊपर, इस इंस्क्रिप्शन के ऊपर अपनी चीज़ों को एनग्रेव किया जाता है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसको भी प्लीज़ आप साइड में नोट कर लीजिए। और मेहरौली पिलर काफ़ी फेमस पिलर है अपनी क्या कहते हैं करोजिव चीज़ों को लेके कि इतने सालों से ये खड़ा है फिर भी इस पर करोजन के कोई निशान नहीं दिखते, उस चीज़ के कारण ये पूरे वर्ल्ड वाइड फेमस है। अगर इसके टाइम पीरियड की बात करें तो ये भी गुप्ता पीरियड के टाइम पीरियड के दौरान है एंड ये किस द्वारा बनाया गया था, बाय द चंद्रगुप्त टू। जैसे मैंने आपको क्वेश्चन में भी दिखाया था कि वहाँ पर चंद्रा लिखा गया था, तो चंद्रा को ही चंद्रगुप्त टू कहते थे। So the famous Mehrauli iron pillar inscription describes the conquest of one of the most famous kings of Gupta period, Gupta dynasty, which is Chandragupta II.
और जैसे मैंने आपको बताया कि ये बहुत ही रब रेजिस्टेंट कॉम्पोजिशन से बना है मेटल्स की, और आज भी ये वैसे ही खड़ा है जैसे हज़ारों साल पहले था। ऑल्दो कि ये मेटल से बना हुआ है, इसके ऊपर करोजन का कोई भी निशान नहीं है, जिसके ऊपर बहुत ज़्यादा टेस्ट भी होते हैं। और माना ये जाता है कि ये जो आज के टाइम पे जिस जगह पे है, ये पहले उदयगिरी केव्स में था जो कि उड़ीसा में है, और वहाँ से मूव करके इसको कुतुब कम्प्लेक्स के अंदर लाया गया था ड्यूरिंग द दिल्ली सल्तनत। तो यहाँ पर हमने चार चीज़ों के बारे में बात कर ली। अगर आपको इन चीज़ों के बारे में नहीं पता था तो प्लीज़ इसको नोट डाउन कर लेना, वन एक सिंगल लाइन में नोट डाउन कर लीजिए ताकि कभी भी आपको क्वेश्चन आए इसके ऊपर तो आप वो गलत ना करें। उसके बाद अगर हम आज के लास्ट क्वेश्चन की बात करें तो काफ़ी इजी क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन क्या कहता है that the concept of eight fold path forms the theme of, कि जो हमारा एट फोल्ड पाथ है वो किस इस चार किताबों के अंदर किसका वो थीम है। ये जो भी चार चीज़ें लिखी हुई हैं ये चार बुक्स का नाम है, आई होप आपको ये पता होगा। तो फर्स्ट क्वेश्चन, फर्स्ट पॉइंट है हमारा वो है वज्रपाणि दीपवंसा। दूसरा जो स्टेटमेंट है वो है दिव्यदानम। थर्ड स्टेटमेंट है महापरिनिर्वाणा और फोर्थ स्टेटमेंट है धर्म चक्र परिवर्तन सुता। तो चार ऑप्शंस हैं, please mark your right option. तो देखिए आंसर सही बताने से पहले मैं आपको ये बता दूं, अगर आपने बुद्धिज़्म के बारे में बहुत जनरल, बहुत एवरेज तरीके से भी पढ़ा है तो आपको ये पता होगा कि जो महापरिनिर्वाणा है ये बुद्धा की डेथ को सिग्निफाई करता है। तो ऑब्वियसली ये आंसर तो नहीं हो सकता कि डेथ के टाइम पे तो नहीं ये उन्होंने एट फोल्ड पाथ के बारे में बताया होगा, अपने जीवन काल के अर्लियर ईयर्स के दौरान ही बताया होगा, तो ये क्वेश्चन गलत हो जाएगा। उसके बाद ये आपके पास तीन ऑप्शंस बच जाएंगे। ये चाहे यहाँ पर सिर्फ एक क्वेश्चन ही एलिमिनेट हुआ है, एक ऑप्शन ही एलिमिनेट हुआ है, पर आपने हर बार ये कोशिश करनी है कि जो भी आप क्वेश्चन देख रहे हैं वहाँ पर आप जितने ज़्यादा क्वेश्चंस, ऑप्शंस को एलिमिनेट कर पाएँ, जितना ज़्यादा आप अपने सही आंसर के पास पहुँच पाएँ उतना ही ज़्यादा अच्छा है। अगर आप इस चीज़ को प्रैक्टिस करते जाएंगे तो आपकी क्या कहते हैं कॉग्निटिव एबिलिटी है जो वो बननी शुरू हो जाएगी। उसके बाद अगर हम बात करें, जैसे इसका आंसर है धर्म चक्र परिवर्तन सुता, इस चारों के बारे में आप थोड़ा थोड़ा डिटेल में पढ़ते हैं ताकि इन किसी इनमें से किसी के भी ऊपर अगर कभी भी आपको कोई क्वेश्चन आ जाए तो आप उसको अटेम्प्ट कर पाएँ। तो जो सबसे पहले हम जो इसका सही आंसर है नोबल एट फोल्ड पाथ है जो, वो हमारा क्या कहते हैं धर्म व्हील जो बनता है, आ, धर्म परिवर्तन सुता में जो दिया गया है वहाँ पर एक व्हील के द्वारा उसमें आठ पहिए, एक पहिए में आठ स्पोक्स लगाए गए हैं और हर स्पोक को एक किसी भी तरह का एक फोल्ड बताया गया है कि अगर हम इस चीज़ को फॉलो करेंगे तो हम अपने जीवन में सही पाथ पे चलेंगे और जो भी हमारी सफरिंग्स है उससे दूर हो जाएंगे।
So the noble eight fold path is one of the principal teachings of Buddha. और उन्होंने बताया कि अगर हम इस आठ रस्तों पे चलेंगे so we can lead a way to the cessation of suffering and attainment of self awakening, कि हम खुद को सफरिंग से दूर करेंगे और एनलाइटनमेंट के राह पर चलेंगे। और इन आठ रास्तों को बताने के लिए वो एक व्हील का यूज़ करते हैं कि जैसे मान लीजिए एक व्हील है और इसमें एट स्पोक्स हैं और एट स्पोक्स को वो किस तरह से रिप्रेजेंट करते हैं, right understanding, right speech, right livelihood, right mindfulness, thought, action, concentration and effort. तो ये हो गई बात हमारे नोबल एट फोल्ड पाथ की। उसके बाद अगर हम दीप वंशा की बात करें तो दो तरह के क्रॉनिकल्स हैं, एक तो है लार्जर क्रॉनिकल, ग्रेटर क्रॉनिकल, या फिर क्रॉनिकल ऑफ द आइलैंड, या फिर स्मॉलर क्रॉनिकल। स्मॉलर क्रॉनिकल है क्रॉनिकल ऑफ द आइलैंड जिसका नाम है दीप वंशा, और ये माना जाता है कि ये श्रीलंका सॉरी ये श्रीलंका में लिखा गया था। और इसका जो टाइम पीरियड है it is said to be around third to fourth century C. और इसके साथ जो इसका ऑपोजिट है, जो लार्जर क्रॉनिकल है, उसका नाम है महावंशा। और माना जाता है कि इन दोनों में इतनी ज़्यादा स्टोरीज़ हैं कि अगर आप एक सही रास्ते पर चलना चाहें तो इन स्टोरीज़ के द्वारा ही एक आप बुद्धिज़्म को, एनलाइटनमेंट को अटेन कर सकते हैं। तो ये बात होगी दीपवंशा की। सिर्फ हम समरी उसकी जो इम्पोर्टेंट चीज़ है उसी को डिस्कस कर रहे हैं, इसकी डिटेल में नहीं जा रहे। उसके बाद अगर हम दिव्य दाना की बात करें तो देखिए ये संस्कृत में लिखी हुई बुद्धिस्ट की टेक्स्ट हैं, बुद्धिस्ट की स्टोरीज हैं। दिव्य दाना का मतलब बेसिकली ये होता है कि इसमें उन स्टोरीज की बात की जाती है, जैसे कि मान लीजिए आपने प्रीवियस पिछले जन्मों में कोई कर्म किए, उन कर्मों की वजह से आज के टाइम में आपको जो फल मिल रहे हैं, या तो आप बहुत अच्छी सिचुएशन में हैं या फिर बहुत बुरी सिचुएशन में हैं, उन चीज़ों को डिस्क्राइब करने के लिए, उन स्टोरीज़ को डिस्क्राइब करने के लिए जो कि चीज़ें आपकी प्रीवियस लाइफ से जुड़ी हुई हैं, उनको अवदाना कहते हैं। तो आई होप आपको ये समझ आ गया होगा। आपके लिए एक बार मैं रिफ्रेश भी कर दूं कि Avadana is name given to a type of Buddhist literature correlating past life virtuous deeds to the subsequent life events which may be dated to the second century CE. इसमें पूरी स्टोरीज के बारे में बात की जाती है कि या predominant theme in this vast merit, कि कैसे हम पुण्य कमा सकते हैं कि अगर हम आज के टाइम में कुछ अच्छी चीज़ों को करें तो आने वाले जन्मों में हमारा कुछ बेहतर हो जाएगा, या फिर हमने प्रीवियस लाइफ में अगर कुछ अच्छा किया हो तो आज को आज के टाइम में हमको पुण्य मिलेगा। वो दिव्य दाना में इसके द्वारा पूरी स्टोरीज बताई जाती हैं। तो आई होप आप इसको भी साइड में नोट डाउन कर लेंगे। उसके बाद जो लास्ट है वो है बुद्धा परिनिर्वाणा। जैसे कि आपको पता है ये बुद्धा की डेथ को सिग्निफाई करता है। तो कमेंट सेक्शन में आपने मेरे को ये बताना है कि बुद्धा की डेथ किस प्लेस पे हुई थी, उस जगह का नाम क्या है। तो ये थे आज के हमारे क्वेश्चन जो कि प्रीमिक्स में थे। हिस्ट्री के हमने 1998 से जुड़े हुए इंपॉर्टेंट प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को डिस्कस किया। अगली बार 1999 के क्वेश्चन लेके आएंगे। So this was all for today. Thank you so much.